हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। तो बच्चों, आज हम बेहद आनंदित करने वाला एक पाठ पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है आत्माराम। बच्चों, इस साहित्य निबंध के रचनाकार हैं मुंशी प्रेमचंद। तो सबसे पहले हम पाठ को शुरू करने से पहले इस पाठ का संक्षिप्त परिचय ले लेते हैं। मुंशी प्रेमचंद को सच्चे अर्थों में Hindi साहित्य का कथा सम्राट कहा जा सकता है। उन्होंने अनंत सरल भाषा में दिल को छूने वाली कई कहानियां लिखी हैं। प्रस्तुत कहानी में उनकी इसी प्रतिमा के दर्शन होते हैं। तो आइए अपनी इस कहानी की ओर चले जो मुंशी प्रेमचंद द्वारा रचित है। इसमें आने वाले कठिन शब्दों को भी हम समझेंगे। तो शुरू करते हैं अपनी कहानी। महादेव सुनार एक सुविख्यात आदमी था, यानी बहुत फेमस आदमी था वो। घर के बाहर एक कमरे में उसकी दुकान थी, जहां वह बैठा सुबह से शाम तक खट खट हथौड़ी पीटकर सोने के गहने बनाता था। सुनार था तो गहने बनाता था। लोग इस खटखट के इतने अभ्यस्त, अभ्यस्त यानी आदी हो चुके थे, इतने अभ्यस्त हो गए थे कि जब किसी कारण से वह आवाज़ बंद हो जाती तो लगता जैसे कोई चीज़ गायब हो गई है। महादेव नित्य प्रति यानी कि रोज, नित्य प्रति प्रातःकाल में अपने तोते का पिंजरा लेकर कोई भजन गाता हुआ तालाब की ओर जाता था। उस धुंधले प्रकाश में उसका जर्जर शरीर, अर्थात जो दुबला हो चुका था, और पोपला मुंह, पोपला यानी कि बिना दांत वाला मुंह, अर्थात उसका जर्जर शरीर और बिना दांत वाले मुंह और झुकी हुई कमर देखकर किसी अपरिचित मनुष्य को उसके पिचास होने का भ्रम हो सकता था। जो ही लोगों के कानों में आवाज आती, सत गुरुदत्त शिवदत्त दाता, लोग समझ जाते कि भोर हो गई है, भोर यानी सवेरा हो गया है। महादेव का पारिवारिक जीवन सुखमय ना था। उसके तीन पुत्र थे, तीन बहुएं थी, दर्जनों नाती पोते थे, लेकिन उसके बोझ को हल्का करने वाला कोई ना था। बेचारे महादेव को कभी-कभी निराहार, निराहार यानी कि बिना आहार के, बिना भोजन के, निराहार ही रहना पड़ता था। भोजन के समय उसके घर में साम्यवाद, साम्यवाद यानी कि सबको बराबर समझने वाला, साम्यवाद का ऐसा गगनभेदी निर्घोष, अर्थात आकाश गुंजाने वाला शोर। गगनभेदी निर्घोष का अर्थ होता है आकाश गुंजाने वाला शोर।
ऐसा शोर होता कि वह भूखा ही उठ जाता, अर्थात तूफ़ान सा मच जाता था उस घर में। तो वो भूखा ही उठ जाता था, अर्थात बिना भोजन किए, और नारियल का हुक्का पीते हुए सो जाता। उसका व्यावसायिक व्यावसायिक यानी कि कारोबार संबंधी, उसका व्यावसायिक जीवन तो और भी अशांति कारक था, अर्थात वो भी सही नहीं चल रहा था। यद्यपि वह अपने काम में निपुण था, निपुण यानी कि चतुर था, वो अपने काम में वो बहुत ज़्यादा चतुर था, तथापि उसे आए दिन झक्की और धैर्य शून्य ग्राहकों के अपशब्द सुनने पड़ते थे। धैर्य शून्य का अर्थ होता है बच्चों जिनमें धीरज बिल्कुल ना हो, और अपशब्द का अर्थ है बुरी बातें, अर्थात उसका काम अच्छा नहीं चल रहा था, जिसके कारण उसे ग्राहकों के अपशब्द भी सुनने पड़ते थे। पर महादेव गंभीरता से सिर झुकाए हुए सब कुछ सुना करता था। जो ही यह कलह, कलह यानी कि अशांत, अशांति फैलाने वाला एक शोर, जो ही ये कलह शांत होता वह अपने तोते को देखकर पुकार उठता, सतगुरुदत्त शिवदत्त दाता। और इस मंत्र को जपते ही उसके चित्त को, चित्त यानी उसके मन को, पूर्ण यानी पूरी तरह, उसके चित्त को पूर्ण शांति प्राप्त हो जाती थी। एक दिन किसी लड़के ने शरारतवश पिंजरे का द्वार खोल दिया। महादेव ने सिर उठाकर पिंजरे की ओर देखा तो उसका कलेजा सन्न रह गया, अर्थात वो आश्चर्य में पड़ गया। तोता गायब था। महादेव घबराकर उठा और इधर-उधर खरपैलों पर निगाह दौड़ाने लगा। खरपैलों यानी कि पेड़ों के बीच की जो पत्तियों के बीच का भाग। वो खरपैलों में निगाह दौड़ाने लगा, कहीं उसका तोता उड़कर वहां तो नहीं चला गया। उसे संसार में कोई वस्तु अगर प्यारी थी तो वह था वह प्यारा तोता। नाती पोतों से उसका मन भर गया था। लड़कों की चुलबुल से उसके काम में विघ्न पड़ता था। पड़ोसियों से उसे चिढ़ थी, क्योंकि वह उसकी अंगीठी से आग निकालकर ले जाते थे। वह उस अवस्था में था जब मनुष्य को शांति भोग के अतिरिक्त कोई और इच्छा नहीं रहती। तोता एक खरपैल पर बैठा था। महादेव ने पिंजरा हाथ में लिया और उसे तोते को दिखाकर कहने लगा, सतगुरुदत्त शिवदत्त दाता। लेकिन गाँव के लड़के एकत्र होकर तालियाँ बजाने लगे। ऊपर से कौवों ने कांव कांव की रट लगाई। रट लगाई यानी कि बराबर वो यह आवाज कर रहे थे। तोता घबराकर उड़ा और गाँव से बाहर निकलकर एक पेड़ पर जा बैठा। महादेव पिंजरा लेकर उसकी ओर दौड़ा। लोगों को उसकी तेज चाल पर आश्चर्य हो रहा था, अर्थात शरीर एक बार ढल चुका था, लेकिन फिर भी आज चाल में बड़ी तेजी दिखाई दे रही थी। दोपहर हो गई थी। किसान लोग खेतों से चले आ रहे थे। उन्हें विनोद का, विनोद यानी कि मजाक करने का।
उन्हें विनोद का अच्छा अवसर मिला। महादेव को चढ़ाने में सबको मज़ा आता था। किसी ने कंकड़ फेंके, किसी ने तालियाँ बजाई, तोता फिर उड़ा और वहाँ से कुछ दूर आम के बाग में एक पेड़ की फुनकी पर जा बैठा। महादेव फिर खाली पिंजरा लेकर मेंढक की तरह उचकता चला। बाग में पहुँचा तो पैर के तलुओं से आग निकल रही थी। सिर चक्कर खा रहा था। पिंजरा उठाकर फिर कहने लगा, सतगुरुदत्त शिवदत्त दाता। तोता फुनकी से उतरकर नीचे की डाल पर आ बैठा, किंतु वह महादेव की ओर सशक्त नेत्रों से ताक रहा था, अर्थात बड़ी स्नेह भरी निगाहों से देख रहा था। तोता भी शरारत के मूड में था लगता, लेकिन वो महादेव को बड़े शरारत भरी और प्यार भरी और संदेह भरी नज़रों से देख रहा था। शाम तक यही हाल रहा। तोता कभी इस डाल पर जाता, कभी उस डाल पर, कभी पिंजरे पर आ बैठता, कभी पिंजरे के द्वार पर बैठकर अपने दाना पानी वाली प्यालियों की ओर देखता और फिर उड़ जाता। यहाँ तक कि शाम हो गई। माया और मोह का यह संग्राम संग्राम अर्थात युद्ध, अंधकार में विलीन हो गया, अर्थात अंधकार हो गया। शाम रात में बदल गई। रात हो गई, चारों ओर निबिड़ अंधकार छा गया, अर्थात कुछ न दिखाई देने वाला। निबिड़ कुछ न दिखाई देने वाला अंधकार चारों तरफ़ छा गया। तोता ना जाने पत्तों में कहाँ छिपा बैठा था। महादेव जानता था कि रात को तोता कहीं उड़कर नहीं जा सकता और ना पिंजरे में ही आ सकता है। फिर भी उसने उस जगह से हिलने का नाम ना लिया, अर्थात वो तोते को छोड़ने का नाम नहीं ले रहा था। आज उसने दिन भर कुछ नहीं खाया। रात के भोजन का समय भी निकल गया। पानी की बूंद भी उसके कंठ में ना गई, कंठ यानी उसके गले में ना गई। लेकिन उसे भूख ना थी, न प्यास। तोते के बिना उसे अपना जीवन निस्सार, शुष्क और सूना जान पड़ता था। शुष्क यानी कि बे, बेजान। महादेव को अपने तोते के बिना अपना जीवन बेजान सा मालूम पड़ रहा था। उसे लग रहा था उसके जीवन में अब जान नहीं रही। महादेव दिन भर का भूखा प्यासा, थका मांदा रह रहकर झपकियाँ ले रहा था, किंतु एक क्षण में फिर चौंक कर आँखें खोल लेता और उस विस्तृत विस्तृत यानी फैली हुई, उस विस्तृत अंधकार में उसकी आवाज़ सुनाई देती, सतगुरुदत्त शिवदत्त दाता। आधी रात गुजर गई थी। सहसा वह कोई आहट पाकर चौंका। देखा एक दूसरे वृक्ष के नीचे एक धुंधला दीपक जल रहा है और कई आदमी बैठे हुए आपस में कुछ बातें कर रहे हैं। वह सब चिलम पी रहे थे। तंबाकू की महक ने उसे अधीर कर दिया, अधीर यानी बेचैन कर दिया, अर्थात वो भी वहाँ खिंचा चला आने को आतुर हो गया। उच्च स्वर से बोला, उच्च यानी कि ऊँचे स्वर से।
सदगुरुदत्त शिवदत्त दाता और उन आदमियों की ओर चिलम पीने चला गया। किंतु जिस प्रकार बंदूक की आवाज़ सुनते ही हिरन भाग जाते हैं, उसी प्रकार उसे आते देख सब के सब उठकर भागे। कोई इधर भागा, कोई उधर भागा। महादेव चिल्लाने लगा, ठहरो ठहरो। एकाएक उसे ध्यान आ गया, ये सब चोर हैं। वह ज़ोर से चिल्ला उठा, चोर चोर, पकड़ो पकड़ो। चोरों ने पीछे मुड़कर भी ना देखा। महादेव दीपक के पास गया तो उसे एक कलश कलश यानी कि एक घड़ा, एक कलश रखा हुआ मिला। महादेव का हृदय उछलने लगा। उसने कलश में हाथ डाला तो पाया उसमें मोहरे थी, मोहरे अर्थात सिक्के। उसने एक मोहर बाहर निकाली और दीपक के उजाले में देखा, खरे सोने की मोहरें थी, अर्थात सोने की मोहरें थी वो सारी। उसने तुरंत कलश उठा लिया और दीपक बुझा दिया। महादेव रात भर पेड़ के नीचे छिपकर बैठा रहा। आज वह साहस से चोर बन गया था। उसे शंका हुई, कहीं ऐसा ना हो कि चोर लौट आए और मुझे अकेला देखकर मोहरे छीन ले। उसने कुछ मोहरे कमर में बांधी, फिर एक सूखी लकड़ी से ज़मीन की मिट्टी हटाकर कई गड्ढे बनाए और उन मोहरों से भरकर मिट्टी से ढक दिया। महादेव के सामने अब दूसरा ही जगत था, चिंताओं और कल्पनाओं से परिपूर्ण परिपूर्ण अर्थात भरा हुआ। अर्थात मोहरे मिल जाने के बाद चिंताओं ने उसे घेर लिया और कल्पनाओं की दुनिया में वो खो गया। यद्यपि अभी कोष के हाथ से निकल जाने का भय था, कोष यानी कि जिसमें बहुत सारा सामान हो, खजाना रखा जाए, तो उसके हाथ से निकल जाने का उसको भय था कि कहीं ये खजाना मेरे हाथ से न चला जाए। पर अभिलाषाओं ने काम करना शुरू कर दिया, अर्थात उसके मन में जो अभिलाषाएँ थी जीवन के प्रति, वो काम में आनी शुरू हो गई। एक पक्का मकान बन गया, सराफे की एक भारी दुकान खुल गई, अर्थात कल्पनाओं में निज, निज यानी अपना, निज संबंधियों से फिर नाता जुड़ गया। विलास की सामग्रियाँ, अर्थात जिसमें ऐशो आराम होता है, विलास की सामग्रियाँ एकत्रित हो गई। महादेव तीर्थ यात्रा करने चले और वहाँ से लौटकर एक बड़े समारोह का आयोजन किया, जिसमें यज्ञ और ब्रह्म भोज हुआ, अर्थात बहुत सारे लोगों का भोजन। इसके पश्चात एक शिवालय और कुआँ भी बनवाया गया, एक बाग भी लग गया और वह नित्य प्रति कथा पुराण सुनने लगा। साधु संतों का आदर सत्कार होने लगा। अकस्मात यानी कि अचानक से।
अकस्मात उसे ध्यान आया, कहीं चोर आ जाए तो मैं भागूँगा कैसे? स्वयं को परखने के लिए उसने कलश उठाया और दो सौ पग तक बेतहाशा भागता हुआ चला गया। जान पड़ता था उसके पैरों में पंख लग गए हैं। चिंता शांत हो गई। इन्हीं कल्पनाओं में रात व्यतीत हो गई। व्यतीत अर्थात बीत गई। उषा का आगमन हुआ, अर्थात सवेरा हो गया। हवा जागी, चिड़िया गाने लगी, सहसा महादेव के कानों में आवाज़ आई। सदगुरुदत्त शिवदत्त दाता, राम के चरणों में चित्त लगा। ये बोल सदैव महादेव की जिह्वा, अर्थात उसकी जीभ पर। जिह्वा का अर्थ होता है जीभ। जीभ पर रहते थे, पर उनका धार्मिक भाव कभी भी उसके अंतःकरण को स्पर्श ना करता था। अंतःकरण यानी उसके मन को स्पर्श करना यानी कि छूना। अर्थात ये शब्द वो हमेशा अपने मुँह से बोलता रहता था, लेकिन इसका अर्थ शायद वो पूरी तरह नहीं समझ पाया था। जैसे किसी बाजे से राग निकलता है, उसी प्रकार उसके मुख से ये बोल निकलते थे। निरर्थक निरर्थक यानी कि बिना अर्थ के, और प्रभाव शून्य, अर्थात जिसका कोई मोल नहीं है, जो शून्य के बराबर है, कोई प्रभाव नहीं है। तब उसके हृदय रूपी वृक्ष पत्र पल्लव, अर्थात उसके पन्नों में, उसके हृदय के पन्नों में विलीन था, अर्थात मुख पर तो थे लेकिन मन के अंदर नहीं थे। पर अब उस वृक्ष में कोपले और शाखाएँ निकल आए, अर्थात जो उसका मन रूपी वृक्ष था, आज उसमें सचमुच कोपलें और शाखाएँ आ गई। अरुणोदय का समय था। बच्चों, अरुणोदय का अर्थ होता है सवेरा। सवेरे का समय था, प्रकृति एक अनुरागमय प्रकाश में डूबी हुई थी। उसी समय तोता पैरों को जोड़े हुए ऊँची डाल से उतरा, जैसे आकाश से कोई तारा टूटा और आकर पिंजरे में बैठ गया। महादेव प्रफुल्लित होकर, अर्थात बेहद प्रसन्न हो गया। प्रफुल्लित होकर उधर दौड़ा और पिंजरे को उठाकर बोला, आओ आत्माराम, तुमने कष्ट तो बहुत दिया, पर मेरा जीवन भी सफल कर दिया। अब तुम्हें चांदी के पिंजरे में रखूँगा और सोने से मर दूँगा। उसने एक हाथ में पिंजरा लटकाया, बगल में कलश दबाया और घर की ओर चल दिया। तो ये थे आत्माराम और उनके तोते, जिनके बारे में हम आगे जानते हैं। महादेव घर पहुँचा तो अभी कुछ अंधेरा था। रास्ते में एक कुत्ते के सिवा और किसी से भेंट ना हुई और कुत्तों को मोहरों से कोई विशेष प्रेम नहीं होता। उसने कलश को एक नाद में छिपा दिया, अर्थात एक कोना, एक जो छेद होता है ना, उसके अंदर छिपा दिया।
और कोयलों से अच्छी तरह ढककर अपनी कोठरी में रख आया। जब दिन निकल आया तो वह सीधा पुरोहित के घर जा पहुँचा। पुरोहित पूजा पर बैठे सोच रहे थे, कल मुकदमे की पेशी है और अभी तक एक भी कौड़ी हाथ में नहीं आई। यजमानों में कोई सांस भी नहीं लेता। इतने में महादेव ने आकर पैर छुए। पुरोहित ने मुँह फेर लिया। यह अमंगल मूर्ति, अर्थात वो अशुभ मानता था उसे। अमंगल मूर्ति यानी कि अशुभ, ये कहाँ से आ पहुँची? रुष्ट होकर, अर्थात क्रोधित और नाराज़ होकर। रुष्ट होकर पूछा, क्या है जी? क्या कहते हो? जानते नहीं हम इस समय पूजा में हैं और पूजा में रहते हैं। महादेव ने कहा, महाराज, आज मेरे यहाँ सत्यनारायण की कथा है। पुरोहित जी विस्मित हो गए, अर्थात आश्चर्य में आ गए। कानों पर विश्वास ना हुआ। महादेव के घर पर कथा का होना उतनी ही असाधारण घटना थी जितनी अपने घर से किसी भिखारी के लिए भीख निकालना। पूछा, आज क्या है? महादेव बोला, कुछ नहीं, ऐसे ही इच्छा हुई कि आज भगवान की कथा सुन लूँ। प्रभात से ही तैयारी होने लगी। गाँव भर में निमंत्रण भेजा गया। कथा के उपरांत उपरांत यानी उसके बाद, कथा के उपरांत भोजन का भी न्योता था। जो सुनता आश्चर्य से करता, आज रेत में धूप कैसे होगी? अर्थात सब आश्चर्यचकित थे कि आज महादेव ने कथा कैसे आयोजित कर ली। संध्या के समय जब सब लोग जमा हो गए और पंडित जी अपने आसन पर विराजमान हुए तो महादेव खड़ा होकर उच्च स्वर में कहने लगा, भाइयों, मेरी सारी उम्र छल कपट में कट गई। मैंने ना जाने कितने आदमियों को दगा दी, कितने खरे को खोटा किया, अर्थात कितने को दोषी ठहराया। पर अब भगवान ने मुझ पर दया की है। मैं आप सब भाइयों को कहना चाहता हूँ कि जिसका मेरी और कुछ निकलता है, जिसका जमा धन मैंने मार लिया हो, जिसके खरे खरे सोने को खोटा बताकर खरीदा हो, वह अपना अपना एक एक पैसा मुझसे वसूल कर ले। अगर कोई यहाँ ना आ सका हो तो आप उससे जाकर कह दीजिए। कल से एक महीने तक जब जी चाहे आए और अपना हिसाब चुकता कर ले। गवाही साखी का काम नहीं है, अर्थात मुझे किसी की गवाही की ज़रूरत नहीं है। सब लोग सन्नाटे में आ गए, अर्थात किसी के मुँह से कुछ निकल ही नहीं रहा था। कोई मार्मिक भाव से, अर्थात ममता भरे भाव से, मार्मिक भाव से सिर हिलाकर बोला, क्या खाकर भरेगा, हज़ारों का टोटल हो जाएगा।
एक ठाकुर ने ठिठोली की और जो लोग सुरधाम चले गए, अर्थात जो परलोक सिधार गए, जिनकी मृत्यु हो गई, उनका क्या होगा? महादेव ने उत्तर दिया, उसके घर वाले तो होंगे, किंतु इस समय लोगों की वसूली करने की इतनी इच्छा नहीं थी जितनी यह जानने की थी कि इसे इतना धन कहाँ से मिल गया। किसी को महादेव के पास आने का साहस ना हुआ। देहात के आदमी थे, गड़े मुर्दे उखाड़ना क्या जाने, अर्थात पुरानी बातों को क्या बोलना। गड़े मुर्दे उखाड़ने का अर्थ है पुरानी बातों पे मिट्टी डालो। तो गड़े मुर्दे उखाड़ना क्या जाने। फिर लोगों को यह भी याद नहीं था कि उन्हें महादेव से कितना रुपया लेना है। और ऐसे पवित्र, पवित्र यानी कि शुभ, ऐसे पवित्र अवसर पर भूल चूक हो जाने का भय उनका मुंह बंद किए हुए था। सबसे बड़ी बात यह थी कि महादेव की साधुता ने उन्हें वशीभूत कर लिया था, अर्थात अपने वश में कर लिया था। वशीभूत का अर्थ होता है अपने वश में करना, अर्थात सब आश्चर्यचकित हो गए थे और महादेव में ऐसा बदलाव देखकर सब मंत्रमुग्ध थे उसकी तरफ। अचानक पुरोहित जी बोले, तुम्हें याद है मैंने तुम्हें एक कंठा बनाने के लिए सोना दिया था। कंठा का अर्थ होता है बच्चों गले का हार। उसने कहा, मैंने एक कंठा बनाने के लिए तुम्हें दिया था सोने का, तुमने कई माशे तोड़ मैं उसे उड़ा दिए थे। महादेव बोला, हाँ याद है, आपका कितना नुकसान हुआ होगा? पुरोहित ने कहा, पचास रुपए से कम ना होगा। महादेव ने जेब से दो मोहरें निकाली और पुरोहित जी के सामने रख दी। पुरोहित जी के लालच पर टीका टिप्पणी होने लगी, अर्थात लोग आपसी बातचीत करने लगे, सही और गलत की। यह बहुत ज्यादा बता रहे हैं, बहुत हुआ तो दो चार रुपए का नुकसान हुआ होगा, बेचारे से पचास रुपए ऐंठ लिए। नारायण का भी डर नहीं, अर्थात ईश्वर। सब कहने लगे इसको तो प्रभु का भी डर नहीं है, कहने को तो पंडित, पर नियत ऐसी खराब, राम राम। लोगों को महादेव पर एक श्रद्धा सी हो आई, अर्थात वो श्रद्धा भाव से से देखने लगे। एक घंटा बीत गया पर सैकड़ों लोगों में से कोई भी खड़ा ना हुआ। जब महादेव ने फिर कहा, मालूम होता है आप सब लोग अपना हिसाब भूल गए हैं, इसलिए आज कथा हो लेने दीजिए, मैं एक महीने तक आपकी राह देखूंगा, इसके पश्चात तीर्थ यात्रा करने चला जाऊंगा, अर्थात धाम में, अर्थात जो भगवान के धाम है वहां की यात्रा। उसने कहा आप एक महीने तक आइए मेरे पास, मैं एक महीने तक आपका इंतजार करूंगा और उसके बाद मैं निकल जाऊंगा तीर्थ यात्रा के लिए। एक महीने तक महादेव लेनदारों की राह देखता रहा, लेनदारों यानी कि लेने वालों की।
लेनदारों की राह देखता रहा, रात को चोरों के भय से नींद ना आती। अब वह कोई काम नहीं करता था। साधु अभ्यासगत, अर्थात साधु जैसा उसने अभ्यास बना लिया था। जो भी द्वार पर आता, उनका सत्कार करता, अर्थात उसका सम्मान करता था। दूर दूर तक उसका सुयश फैल गया, अर्थात उसकी अच्छाइयाँ दूर दूर तक फैल गई थी अब। यहाँ तक कि एक महीना हो गया और कोई भी उससे अपना हिसाब करने नहीं आया। अब महादेव को ज्ञान हुआ कि संसार बुरों के लिए बुरा है और अच्छों के लिए अच्छा। इस घटना को हुए सैकड़ों वर्ष बीत चुके हैं। आज महादेव के गांव जाएंगे तो आपको दूर से ही एक सुनहरा कलश दिखाई देगा। वह एक मंदिर का कलश है। उससे मिला हुआ एक पक्का तालाब है जिसमें खूब कमल खिले रहते हैं। तालाब के किनारे एक विशाल समाधि है। यही आत्माराम का स्मृति चिन्ह है, अर्थात उसका यादगार। उसके बारे में अनेक किंवदंतियां प्रचलित हैं, अर्थात लोक प्रथाएं जो लोग आपस में बातचीत करते हैं। किंवदंतियां प्रचलित हैं। कोई कहता है वह रत्न जड़ित पिंजरा स्वर्ग को चला गया। आधी रात को अभी तक तालाब के किनारे आवाज आती है, सत गुरुदत्त शिवदत्त दाता। महादेव के विषय में भी कितनी ही जनश्रुतियां हैं, अर्थात लोगों द्वारा बनाई गई बातें। जनश्रुतियां हैं, उनमें सबसे मान्य अर्थात सबसे ज्यादा मानने वाली यह है कि आत्माराम के समाधि स्थल अर्थात उसके समाधि की जगह, समाधि स्थल होने के बाद वह कई सन्यासियों के साथ हिमालय चला गया और वहां से लौटकर कभी ना आया। अर्थात लोग कहते हैं कि जब आत्माराम अर्थात उसका तोता मृत्यु को प्राप्त हुआ, उसने उसे समाधि दी, उसके बाद वो महादेव कहाँ चला गया? हिमालय चला गया सन्यासियों के साथ। अब ये सच है कि नहीं ये नहीं जानते, लेकिन मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखी गई कथा हमें स्पष्ट तौर पर यह बताती है कि कभी भी हमें किसी के साथ अन्याय नहीं करना चाहिए। अपने मन को टटोलें और समझें सच क्या है, सही राह क्या है। आप अच्छे लोगों की संगत करेंगे तो अच्छा ही मिलेगी और बुरा काम करेंगे तो बुराई मिलेगी। तो इस बात पर हमें विशेष गौर करना चाहिए कि जीवन का लक्ष्य आखिर है क्या, हमें करना क्या है। हमें करना यह है बच्चों कि हमें सत मार्ग को अपनाना है, हमें कभी भी गलत मार्ग की ओर नहीं जाना। ऐसे मित्र बनाइए जीवन में जो आपको सही राह दिखाए और अपने बड़ों की बात तो अवश्य माने। तो उम्मीद करती हूँ ये कहानी आपको अच्छी लगी होगी। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।